ख्लैमर इंडूस्ट्री में कब किसकी किसमत चमक जाए कोई नहीं कह सकता लेकिन यहां लोग जितनी जल्दी बुलंदियों पर पहुंचते हैं अगर शोरत को संभाल न पाएं तो उतनी ही जल्दी जमीन पर भी गिर जाते हैं काम्याबी के नशे में चूर से थारे जब शराब के लट के शिकार हो जाते हैं तो अच्छा भला करियर चौपट हो जाता है और दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसे बॉलिवुड स्टार्स के बारे में जो नशे की लट की वज़ा से अपने करियर के साथ खिलवार कर चुके हैं तो दोस्तों कौन से हैं वो बॉलिवुड स्टार्स जानने के लिए वीडियो कान तक जरूर देखेगा और दोस्तों आगे वीडियो शुरू करें से पहले आपसे एक चोटे से रेक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा पूजा भट और मनीश मकीजा आया कि उन्होंने कभी भी कोकीन को हंत नहीं लगाया गौरी खान अपको जानकर हैरानी होगी कि नशे के लस्ट में बॉलिवुड के बाद शाह शारुक खान की पतनी गौरी का भी नाम आता है बता दें एक बर वो बॉलिन एयरपोर्ट पे मैरुवाना का सेवन करती पकड अर्जुन का फिल्मी सफर लंबा तो रहा लेकिन सफल नहीं कहा जा सकता वो आज भी फिल्मों में सपोर्टिंग रोल में ही नजर आते हैं धर्मेंद्र बॉलिवुड के ही मैन यानि की धर्मेंद्र ने फिल्म यमला पगला दिवाना 2 के प्रमोशन के दोरान बताया कि कैस एक समय था जब बच्चे-बच्चे की जुबां पे यो-यो हनी सिंग का नाम होता था लेकिन अब ये नाम गुमनामी के अंधेरे में कहीं खो चुका है एक एक करोडों लोगों को अपना फैन बनाने वाले हनी सिंग नशी की हैलत में खुद को भूल बैठे हैं लेकिन अब की बेटी शाहीन उनके पैस बैठने से कत्राने लगी तो उन्होंने इस बुरी आदत को छोड़ना मनासिब समझा कंगना रनावत दोस्तों फिल्म गैंग्स्टर से बॉलिवुड में डेब्यू करने वाले मशूर अभिनेतरी कंगना रनावत अपनी पहली फिल्म में सिगर समोकर हैं और इसके अलावा उन्हें शराब पीने की भी आदत है संजय दत इसकड़ी में नाम आता है बॉलिवुड के संजु बाबा यानि कि संजय दत का बता दें कि संजय दत तकरीबन 12 साल तक ड्रग्स के नशे में डूबे रहे है इसके बाद उनके पता अक्टर सुनि प्रतीक नशे में अपनी पूरी जिंदगी पूरी तरह तबाह कर चुके थे लेकिन प्रतीक ने खुद को सुधारते वे अपनी जिंदगी को फिर से एक नई उडान दी और आज वो नशे की आदत को बिलकुल छोड़ चुके हैं गितांजली नाकपाल बहुत ही कम लोग गितांजली के बैरे में जानते हैं बतादें कि वो 90 के दश्यक की एक मॉडल रह चुकी हैं और कई टीवी शोज में भी काम कर चुकी हैं लेकिन नशे की बुरी लत की वज़ा से वो आज दुनिया में नहीं रही रनबीर कपूर बॉलिवुड के चॉकलेट और चामिंग आक्टर रनबीर कपूर का नाम भी इस लस्ट में शामिल है रनबीर कपूर को शूटिंग के दौरान स्मोक करते अक्सर देखा जाता है यहां तक कि उन्होंने खोद यह बताया है कि वो आक्टिंग स्कूल में पढ़ने के दौरान से ही स्मोकिंग कर रहे है एक समय था जब बॉलिवुड में फर्दीन खान उभरता सितारा साबित होय थे लेकिन नशे की लतने उनके करियर में भी असफलता की बाढ़ ला दी अज बॉलिवुड से फर्दीन खान का नाम गायब हो चुगा है बता दें कि साल 2001 में कोकेन मामले में उन्हें मुंबई से गिरफ़तार भी किया गया था मनीशा कोईराला नब्बे के दशक की सूपर हिट अक्ट्रेस मनीशा कोईराला का फिल्मी सफर साथवे आसमान पे रहा लेकिन देखते ही देखते वो भी नशे में खुद को खो बैठी उनकी नशे की आदित की वज़ा से उन्हें ओवेरियन कैंसर से जंग लड़नी पड़ी जो कि महिलाओं में सबसे खतरना कैंसर माना जाता है ये पेट के निचले हिस्से में होता है और इसके लक्षन आसानी से पता भी नहीं चलते लेकिन समय रहते और जान की परवा करते हुए मनीशा ने नशे को बाय बाय कह दिया तो दोस्तों इन फिल्म स्टार्स में से आपको कौन सबसे ज्यादा पसंद है हमें कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट करके जरूर बताएं और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें तकि हमारी और भी इसी तरह की इंडरस्टिंग विडियो आपको देखने को मिलती रहें सबसे पहले धन्यवाद